काफी पूछी जा रहा हूं कुछ करने riktric की जो काफी पूुछी जा रही है और impact के तो क्योंके का remember सो हमारे पास क्या है के ख्ला कि गूतनी कि को इस क्यों बीजाएं in the x-y plane of practical cognitive, practical cognitive में दे रखे हैं उनके electric field एन electric field e2, second region से पे जो electric field दे रखा है 3x plus 4y minus 12z, ये x cap, y cap, z cap किसी समय पे unit vectors हैं आप से हैं along the x, y axis, y axis and z axis respectively, axis तिंदा q2, z की value greater than 0 है, और equal to the material of which has relative permutory p3, कि और फायं दीवन की वेल्ट वन टो दीवन पूछा की वर में वाट युद्ध वेयर था रेक्टी परमिट्विटी इज वन पॉइंट फाइव तो हमरे पास क्या दे रखा है कि किसी समय पे हैं कि वैल्यू एट जेट गेवन फाइव और क्रेट जो गिवन दे रखा है वो खुब यूद्र बांडरी कंडिया तो किसी समय पर जो इस सोब करने को चलेंगे तो अफिए पे जाना होगा ऐसमें में एक राचुका हूं पहरे वीडियो में किसी समय पर जो नॉनमल कंपोनेंट नहीं माइनस सब्सक्राइब तो सिर्माइफ जो कहलाती है वह किसी समय पे इपर आपनों पर जैसे कोशन में गिविन है कि जाइलग्रिक्स है बैया टांडर होता है तो स्व क्राइब करेंगे करेंगे किकिसी समय इंगों के बरावर कर देंगे जो है एलेक्रीड इस्प्रेस्मेंट रेक्टर कहलाता ए और में पहली वीडियो में डिसक्स कर चुका हूं कि एपसाइडर नौट फ्लस पी होता है जहां ई-प्लस प्लस पर रहता है तो डीकल पर किसी सब्रेड़ पर यह नि तो यहां पर फर्स रीजन मा आजाएगा Epsilon 1 E1 Perpendicular नॉर्बल का मतलब Perpendicular से और D2L का मतलब हो जाएगा Epsilon 2 E2 Perpendicular तो यहां से E1 Perpendicular पर जो वैल्व होगी Epsilon 2 अपॉन Epsilon 1 E2 Perpendicular और यह हमें किसी समय पर एक चीज हमें पहले से ही बता है किसी समय पर जो डायरेकर कॉंस्क्टाइंट होता है कि वह Epsilon अपॉन Epsilon नॉट होता है तो Epsilon की जिगह पर हम लिख पाएंगे K Epsilon नॉट और जैसे हम हम यहां से Epsilon 2 की जिगह पर K Epsilon यहां पर पुट करेंगे Epsilon 2 की जिगह पर पुट कर देंगे K2 Epsilon नॉट और Epsilon 1 को जो बाइट करेंगे वह करेंगे K1 Epsilon से तो यह हमारा कैंसल आउट हो जाएगा उसकी जिगह पर हम के टू अपॉन कह पाएंगे तो K1 किसी समय पर जो हमारे पास गिवेन है के टू की वैल्यू 3 और K1 की वैल्यू 1.5 और E2 परपेंडिकुलर केवल जो असर पढ़ेगा एलेक्टिफीट के कंपोनेंट पर डियालेक्टिक कॉंस्टेंट का पर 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 पड़ेगा यहां पर जो प्लेंट रखा है वो पहले हम ध्यान दें केवल हम एफेक्ट गेल्स देखेंगे यहां से 3 разм 1.5 यहां हैं पर 1.5 तो यह समय में यहां उसकी वैल्यू 3 इसी डीजन में इकस-1-20 वैल्य-20 en रहिए बांडिक ऑर यहां सथा उसकी टी दूसरा लीजन है उसमें एक तरफ एवन है तो एवन की वैजू हो जाएगी इन कंपोनेंटों पर को असर नहीं पड़ाएगा 3x प्लस 4y यह यह वैक्ट चलें माइनस 24 जाज हम ले लेंगे तो यह हमारा एलेक्टिक फील्ट की सीज़में एवलूट हो जाएगा अगर हम एलेक्टिस प्लस्मेंट वेक्टर बताना उसमें तो D1 को हम पूट कर दें D1 is going to epsilon 1 E1 और epsilon की जिगे पर लिख दें हम यहां से यह हमारे पास आजाएगा epsilon 1 है हमारा k1 epsilon 0 वह हम पूट कर दें तो K1 की value 1.5 epsilon E1 epsilon 0 को ही रखें K की 1.5 को multiply कर दें तो 1.5 को जब 3 से multiply करेंगे तो 4.5 आएगा जब 4 से multiply करेंगे तो 6 आएगा और किसी समय पे जो हमारा third component है minus 44 उससे multiply करेंगे हम 1.5 को तो यह हमारा मारे 36.90 आएगा जब कर देंगे तो important question है और इस पर questions आता रहता है मैं इस तरीका की pattern की प्रोब्लम पहले भी करा चुका हूं आया हो question था यह guest का उसी pattern पर आया था question इंपोटेंट है और सदा इससे तयार करके रखें उसके अलावा इसी वीडियो में मैं इक प्रोब्लम बहुत इसकस करने जा रहा हूं boundary condition for normal and tangential component of current density vector तो normal and tangential component of current density vector हम देखेंगे किसी समय पर जो एक माध्यम है जिसमें माध्यम में किसी समय पर conductivity सिग्मावन है इदर दूसरे माध्यम में conductivity सिग्माटू है region 2 में और यह region boundary है boundary हम जानते हैं कि boundary है कैसी imaginary line होती है जो दो माध्यमों को अलग-अलग करती है तो यहां से किसी समय पर electric component E1 होआ इदर की तरफ और D1 इसके साथ electric displacement vector है सिमिलर इदर ले लें E2 electric field और D2 हम किसी समय पर electric displacement vector ले लें यह दोनों vector quantity है तो हम किसी समय पर किर्चाब फ्लों से जानते हैं कि किसी समय पर सिग्माई की value 0 होती है और इसका मतलब होता है कि first flow यह कहता है कि आने वाली current और जाने वाली current किसी particular junction के उपर उसे होती है अगर क किसी समय पर junction के ऊपर charge का accumulation नहीं हो रहा है तो इसे समझाने के लिए हम ऐसे लेकर चलते हैं कि अगर कोई हमारा यह जैंसन है और सपूज किया यह हमारे पास दो current आती है I1 I2 और इस जैंसन पार के मिलती है और किसी समय पर जो current आई है वो I1 प्लस I2 होंगी और किसी समय पर अगर हैंसे यह हमारे पास दो current के वे हैं किसी समय पर वायर जिनमे current फिलो कर रही है और इसमें सपूज किया जो वायर में current फिलो कर रहे है वो I3 I4 है तो यह I3 प्लस I4 के बराबर होगा तो आने वाली current I1 प्लस I2 हो गई और इस जैंसन से जो बहार जा रहे है current लोग का वह होता है love conservation of charge कि किसी समय पर चार्ज ना तो create किया जा सकता है और नहीं किसी समय पर create किया जा सकता है नहीं यह पीर सिब्सक है और उस्टनिक्स और किसी समय पर एकराइबनियुक्स। यह नहीं में किसी समय होगी। यह तो समझा चुका हूं यह यहां यह प्रक्ष्क का प्रटयर काई फेल स्मय सकते हैं । तो उस समय पे J के साथ जब हम लेके चलेंगे, तो J के साथ जब normal component continuous हो जाता है, तो JN1 को हम लेखेंगे JN2, और इसका मतलब होगा कि J1 perpendicular की value J2 perpendicular के बराबर होगी, J हमारा होता है किसी समय पर sigma E, तो ये sigma 1 E1 perpendicular is going to sigma 2 E2 perpendicular हो जाएगा, क्योंकि J बराबर sigma E हम जानते हैं, ये हमारा J बराबर sigma E जो होता है, इसको हम किसी समय पर ओम-slow भी कहते हैं, ये ओम-slow से आता है, और ओम-slow ये कहता है बिसी कहली, कि किसी समय पर current density J, वो directly network करती है E के उपर, जैसे जैसा हम electric field को बढ़ाते जाते हैं, current की value बढ़ती है, current density की value बढ़ती है, और electric field का मतलब है voltage से, तो अगर किसी समय हम voltage को बढ़ाते हैं, तो उस current बढ़ती है, और current बढ़ती है, तो किसी समय पर voltage के बढ़ने से electric field भी बढ़ता है, और electric field बढ़ने से current बढ़ती है, तो current density की बढ़ती है, सब्सक्राइब किसी समय पर कंपोनेंट की वैल्यू होगी किसी समय पर कंपोनेंट की वैल्यू होगी कि समय पर कंपोनेंट के लिए तो कि लिए चलंग एक चलंगे किसी समय लिए हमारे पास। असी तरिके से पर देखें हम पर फर्मस्रिकी यह आपकोनेटं हमारा e2 sin theta 2 है तो इस junction के उपर e1 sin theta 1 की value e2 sin theta 2 के बरावर होगी जो हम नहीं है लिखिए e1 sin theta 1 बरावर e2 sin theta 2 और इसमें e1 cos theta 1 बरावर e2 किसी समय पर ये दोनों values को अगर हम बरावर करें तो हैं से हम देखेंगे कि sigma 1 e1 cos theta 1 sigma 2 e2 cos theta 2 से डिवाइट करेंगे इसको तो इस sigma 1 cos theta 1 बरावर sigma 2 cos theta 2 आजाएगी यह जो हमारे पास में component है पहले component हमारे पास जो आएगा इसका क्योंकि हम नॉर्मल से component ले रहें तो perpendicular में यह perpendicular normal component कहलाएगा even cos theta 1 और यह जो हमारे पास इदर component आएगा e2 cos theta 2 यह हमारा कहलाएगा e2 perpendicular और अगर हम इसे sigma 2 से multiply कर दें तो यह किसी समय पर सिग्मा 2 e2 cos theta 2 हो जाएगा और सिग्मा 1 से multiply करें तो इसी किसी समय पर यह हमारा j1 perpendicular होगा और यह जी तू पर पेंटिकुलर होगा तो यह से हमारा एक्सप्रेशन्स एविडियोट हो जाएगा और पहले न कंपोनेंट से even sin theta 1 हो जाएगा इन दोनों के division से हमें यह दिलेगा तो हम क्या देख रहे हैं किसी समय पर हमने एक पहले में ने वीडियो अप्लोड की थी उसमें पढ़ा है था epsilon 1 quad theta 2 epsilon 2 quad theta 2 के बराबर होता है sigma 1 quad theta 2 sigma 2 quad theta 2 के बराबर होता है अभी हम देख रहे हैं और 1 quad theta 1 2 quad theta 2 के इपकल होता है यह हम किसी समय पर बांगी कंजिसंस तीनों को सदा धियान रखें तो इंपोर्टेंट बांगी कंजिसंस हैं जिन पर questions लगाता रहता है तो इस वीडियो में केवल इतना ही और खासतोर से मैं एक चीज जो यहां बताना चाहूंगा वह है कि इस प इस पर बांगी कंजिसंस पर कराई है यह लगाता रहा है एक questions इस में जो आता है वो d1 perpendicular is going to d2 perpendicular plus sigma f इस पर ध्यान रखें इस पर questions आ सकता है कि यह किसी समय यह देगा और यह देगा और यह देगा तो इस पर काम करके रखें तो इस टैप के questions करके रखें किसी समय पर प्री charge exist करता है तो हम इससे expressions निकालें फिर चार्ज नहीं है तो इन दोनों को बराबर कर दें तो इस टैप की problems करके रखें मुझे उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आएगा और इसे वीडियो को दूर दूर तक सियर करें गाओं के बच्चे जो दूर दुराज के इलाकों मे हैं वहां तक इस वीडियो को पहुंचाने का प्यास करें कि जिससे जो हमें एक मुहिम लगाए होई हैं चला रहे हैं वह दूर दूर तक बच्चों तक यह पहुंच पाए थैंक्यू धन्यवाद